हलो एब्रीवन जैसे कि आप लोगों पता है कि हम लोग एक रिवीजन सिरीज कर रहे हैं जहां पर हम अलग-अलग चैप्टर का इंपॉर्टेंट दे रहे हैं चैप्टर 19 तक अपलोड हो चुका है दिस इस चैप्टर 28 मेजर ओफ एंगल हम लोग के पास एक्जामपल पर नहीं है इसलिए एक्जामपल को हम लोग फुद से करेंगे और एक्सराइज जो है वह हमारे पास है तो वह हम आपको बुक से दिखा देंगे अगे इतना बबु आप प्रैक्टिस कर लोगे जितना मैं आपको सेजेसन दे रहो आप एक्जाम में सारा कोश्चन कर लोगे इसका 100% स्यॉरिटी है और जो कोश्चन दिया जा रहा है बहुत हाई प्रब्लिटी है कि आपका जो कोश्चन दिया जा रहा है उससे एक्जाम म पूरा uploaded है आप उसको देख सकते हैं आपसे application page number 274 page number 274 chapter 20 measure of angle application 9 application 11 application 12 application 13 application 14 application 17 9 11 12, 13, 14 17 18, that's all 18 कर लोगी चलेगा, नहीं भी करो चलेगा 18 को मैंने select हला भी नहीं किया 18 अच्छा गोश्चे नहीं है application का 18 अच्छा गोश्चे नहीं किया हुआ अच्छा गोश्चे नहीं कर सकते हो अब हम लोग आ रहे हैं exercise exercise का आपको करना है 1 का 4, 5 2 का आपको करना है 6, 7, 8 then आपको करना है question number 4, 5, 6, 7, 9 4, 5, 6, 7, 9 then आपको direct बनाना है question number 13 13 भी सो जाना है अब हम लोग चलते हैं mcq में mcq आपको करना है बबू 1, 3, 4, 5 1, एक अब easy है यह भी पूरा uploaded है 1, 3, 4, 5 अब चेक भी कर सकते एक वीडियो uploaded है जिसमें measure of angle का सारा objective एक वीडियो में पूरा किया हुआ है वो भी आप देख सकते है सारा objective आपको महीं मिल जाएगा mcq से लेकर fill in the blanks 2 false and short answer type सारा मिल जाएगा then आपको fill in the blanks करना है 1 and 3 1, 3, 4, 5 1, 3, 4, 5 that's all from chapter 20 that's all from chapter 20 इसके बाद mean proportion है जो की geometry का part है इसके बाद pythagoras उसके भी हम लोग टिक कर लेंगे now pythagoras